हलो तो कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ कि बहतर होंगे आपके अपने यूटूब चैनल जनकारी मोड में आपका स्वागत है खुशाम दीद है तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वरनो के उचारन अस्थान पर और यह बहुत छोटा सा वीडियो है और आपको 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 सही अस्थान चुनना होता है तो ये एक छोटे से वीडियो में आपको सारा कुछ किलियर हो जाएगा और इसलिए मैं ये फोटो पर ये वीडियो बना रहा हूँ ठीक है? देखिए पहला यहां पे कंट कंट से कौन-कौन से वर्ण निकलते हैं तो यह आपका आ, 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 कौवर्ण वाला जो भी है जासे कछा गाओ अब आपसे पूछ रहा है कि हा का उच्छारनस्थान तो आप अराम से बता सकते हैं कंट ठीक है? दूसरा आपके यहाँ पर आए तालू अब तालू जब हम बोलते हैं तो जुबान हमारा जो है वो तालू में उपर सठता है तो वहाँ से कौन कौन सर आवाज निकलती है तो आपका ई बड़ी ई चो वरगवाला चो चो जो जो भी है यह और शर यह जहां से निकलता है यह तालू से निकलता है यहां से उसके बाद आता है आपका मुर्धा यह जिसे मुर्धन निकलता है हम लोग पढ़ते थे तो इस वाले सर को बोलते भी थे हैं मुर्धन ने सर बोलते थे तो यह मुर्धन ने होता है जिसमें और टर जो भी है तो यह आपका कहां से आता है तो यह पोज़ैं निकलता है मुर्धा से अब आपको क्यूंदff को देखी तो आप सुझाहर शाहर आता है आप इसका स्किल्ध DAVID लिए चलते हैं और वाराम ओरता है उसके बाद यहाँ पर और आगे बढ़ते हैं, देखिए, यहाँ पर नसी का, नाक जो है, तो नाक से कौन का सब निकल रहता है, उसके बाद यह ना, ना, मा, यह सब भी निकल रहता है, दंत मूल से यह दो हैं, जो आपको याद रखना है, रा और ला, ठीक है, फिर दंत आता तो आपका जुबान जो है वो दात में टच होगा, सटेगा, उसके बाद ही यह जो वर्न है वो निकल पाएंगे, ठीक है, तो यह आपका दंत हो जाता है, उसके बाद आता है आपका ओस्ट, ओस्ट यानि होट, तो देखे, यहां से एक सब्त पूछता है, जैसे भौ, बोलता जाता है नसिका में आपका, यह भी याद रखना है, वैसे अब यह दंत, ओस्ट मिलके जब निकलता है, तो यह वो निकलता है, ठीक है, तो यह उतना नहीं इंपोर्टेंट है, आपका जो इंपोर्टेंट है, वो है आपका कंट, तालू, मुर्धा, नसिका, दंत, और ओस् और आराम से आप बना सकते हैं उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर लिजेगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई थैं